आज हम देखेंगे वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रसार। यहाँ पर मैंने आपको दो भाग करके दिखाई हैं। आइए हम इनको एक एक करके देखते हैं और समझते हैं। जैसे ही हमने 12 को 8 से भाग किया तो हमने देखा कि ये इसका उत्तर आता है एक दशमलव पांच, यानी भागफल आता है एक दशमलव पांच, और इसका जो शेषफल आता है वो आता है जीरो, शेषफल आता है जीरो। आइए एक और तरह की भाग देखें। यहां हमने 10 को 3 से भाग किया, तीन तिया नौ, शेष बचा एक, दशमलव लगाते ही यहां बन गया जीरो, फिर से तीन तिया नौ आया भाग एक, शेष आया एक, दशमलव लगा हुआ था इसलिए यहां लग गया जीरो, तीन तिया नौ, दस में से नौ गए एक, फिर से दस बन गया, फिर तीन लगाया नौ बन गया। इस प्रकार से यह भाग आगे चलती रहेगी चलती रहेगी और इसका कभी भी हमें शेषफल प्राप्त नहीं होगा, ये भाग ऐसे ही आगे चलती रहेगी। तो ये दो तरह के भाग हैं। आइए एक और देखें हम, ये भी ऐसा ही है कि हमने 12 को 7 से भाग किया तो ये आया सात एकम सात, बाकी बचा पचास, सात दशमलव लगाया तो ये पचास बन गया, सात सात उनचास, एक दशमलव की वजह से जीरो, तो सात एकम सात, बाकी बचा तीन, जीरो, तीस, सात चौके अट्ठाईस। करते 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 हमें पता चला कि हमारे पास एक दशमलव सात एक चार दो आठ आया और ये दशमलव अभी आगे चलती रहेगी और इसका भी कभी अंत नहीं होगा, यानी इसमें शेषफल जीरो नहीं आएगा, इसमें भी शेषफल जीरो नहीं आएगा। यदि आप अब ध्यान से देखें तो हमने तीन तरह की, दो तरह की भाग की है, एक ऐसी जिसमें शेषफल जीरो आ गया और भाग खत्म हो गई, एक ऐसी जिसमें भाग खत्म नहीं हुई, आगे चलती ही जाएगी, ये कभी खत्म ही नहीं होगी। ये दो तरह के दशमलव हैं। जो पहले वाला दशमलव है जिसका अंत हो गया था, इसीलिए इसको कहते हैं शांत दशमलव। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, क्योंकि इस दशमलव का अंत हो गया था, क्योंकि इसमें शेषफल जीरो आ गया था, इसीलिए शांत, स अंत, शांत दशमलव, जिसका अंत हो जाए, जो दशमलव खत्म हो जाए, जो भाग खत्म हो जाए, ऐसे दशमलव प्रसार को हम कहते हैं शांत दशमलव, क्योंकि ये एक पॉइंट पांच है, इससे आगे ये नहीं बढ़ेगा, ये एक दशमलव पांच ही रहेगा। ऐसे दशमलवों को हम कहते हैं शांत दशमलव। उसके बाद ये दो तरह के दशमलव देखे हमने जिसमें कि दशमलव का अंत ही नहीं होगा, दशमलव का अंत ही नहीं होगा। ये देखिए यहां पर ये दशमलव या ये दशमलव, इनका अंत नहीं हो रहा है, ये दशमलव आगे चलती ही जाएगी, चलती ही जाएगी। इसीलिए ऐसे दशमलवों को हम कहते हैं अनवसानी।
अनवसानी दशमलव। याद रखना बच्चों, दो तरह के दशमलव हैं, एक शांत दशमलव जिसका अंत हो जाए, दूसरा अनवसानी दशमलव जिसका अंत ना हो, जो दशमलव आगे चलती ही जाए, जो भाग आगे चलती ही जाए। आइए, दशमलव प्रसार दो तरह के हैं, शांत दशमलव और अनवसानी, इसको अशांत भी कहा जाता है। शांत दशमलव और अशांत या अनवसानी दशमलव। आगे हम देखेंगे कि अनवसानी दशमलव भी दो तरह के होते हैं, एक अनवसानी आवर्ती और दूसरा अनवसानी अनावर्ती दशमलव। ये अभी हम आगे सीखेंगे। सबसे पहले सात दशमलव, यदि आप भाग का अंत हो जाए और शेषफल जीरो आ जाए, जैसे एक दशमलव पांच, दो दशमलव चार, एक दशमलव तीन, पंद्रह दशमलव दो, सोलह दशमलव आठ सात पांच, जीरो दशमलव आठ सात पांच, ये सात दशमलव है क्योंकि यहाँ दशमलव का अंत हो गया, ये आगे कंटिन्यू नहीं हो रहे। इसके बाद हमने देखा अनवसानी दशमलव दो तरह के हैं, इनको आप ध्यान से समझना बच्चों। एक होता है अनवसानी आवर्ती, आवर्ती का मतलब होता है जो बार बार रिपीट हो, अनवसानी जिसका अंत ना हो। देखिए एक दशमलव है जीरो दशमलव तीन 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 dash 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 dash, इसका मतलब यहाँ दशमलव के बाद तीन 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 तीन, ये तीन जो है ये बार बार रिपीट हो रहा है, इसे हम जीरो दशमलव तीन बार भी लिखते हैं। तीन के ऊपर बार का मतलब तीन ही बार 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 रिपीट होगा। इसी प्रकार से एक दशमलव है जीरो दशमलव आठ सात पांच आठ सात पांच आठ सात पांच dash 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 dash, dash का मतलब ये आगे कंटिन्यू हो रही है, इसका अंत नहीं हुआ। इसे हम जीरो दशमलव आठ सात पांच का बार भी लिख सकते हैं, क्योंकि आठ सात बार के नीचे आठ सात पांच लिखा है तो ये आठ सात पांच बार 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 रिपीट हो रहा है। इसी प्रकार से जीरो दशमलव एक चार दो छह एक चार दो छह एक चार दो छह डैश डैश डैश, यहां आप देख रहे हैं एक चार दो छह बार बार रिपीट हो रहा है। ये जो हमने अभी तीन उदाहरण किए हैं, जीरो दशमलव तीन बार, जीरो दशमलव आठ सात पांच बार और जीरो दशमलव एक चार दो छह बार, ऐसे दशमलवों को हम कहते हैं अनवसानी आवर्ती। अनवसानी क्योंकि इनका अंत नहीं हो रहा, चलते ही जा रही है दशमलव, और दूसरा आवर्ती क्योंकि यहां पर एक कुछ डिजिट्स, एक या कुछ डिजिट्स ऐसे हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो ऐसे दशमलव प्रसार को हम कहते हैं अनवसानी आवर्ती। आपने इसे ऐसे ही अपनी नोटबुक में लिख लेना है।
अब हम एक और दशमलव का प्रसार देखेंगे, जिसे हम कहते हैं अनवसानी अनावर्ती। अनासानी अनावर्ती के दशमलव प्रसार हैं, जैसे ज़ीरो दशमलव एक दो चार ज़ीरो एक दो चार पाँच ज़ीरो एक ज़ीरो ज़ीरो एक दो चार zero dash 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 dash. आप देख रहे हैं ये अनवसानी क्यों है? क्योंकि इसका अंत नहीं हुआ। लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, जैसे यहाँ आवर्ती में आठ सात पाँच, आठ सात पाँच, आठ सात पाँच बार बार रिपीट हो रहा था, ऐसा यहाँ पर कुछ भी कोई पैटर्न नहीं है जो बार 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 रिपीट हो रहा है, कोई डिजिट ऐसे नहीं है जो बार बार रिपीट हो रहे हैं। ऐसे दशमलव को हम कहते हैं अनवसानी अनावर्ती। अनवसानी जिसका अंत ना हो, अनावर्ती जिसमें कुछ रिपीट ना हो। ज़ीरो दशमलव दो छह चार ज़ीरो एक ज़ीरो ज़ीरो दो छह पाँच आठ चार डैश डैश डैश, इसमें भी कुछ रिपीट नहीं हो रहा। ज़ीरो दशमलव एक ज़ीरो एक ज़ीरो ज़ीरो एक ज़ीरो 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 एक ज़ीरो एक ज़ीरो एक ज़ीरो ज़ीरो दो डैश डैश डैश। अब यहाँ भी आप देखेंगे कि एक और ज़ीरो तो है, लेकिन कहीं ज़ीरो एक ज़ीरो है, कहीं दो ज़ीरो है, कहीं तीन ज़ीरो है, कहीं सो कुछ भी रिपीट नहीं हो रहा, एक पैटर्न बार बार रिपीट नहीं हो रहा। इन ऐसे दशमलवों को हम कहते हैं अनवसानी अनावर्ती। तो आज हमने बच्चों तीन चीजें सीखी हैं। इन इन तीन चीजों का आप ध्यान रखना कि दशमलव प्रसार दो तरह का होता है, शांत और अशांत या अनवसानी। शांत जिसका अंत हो जाए, अशांत अनवसानी जिसका अंत ना हो। जिसका अंत ना हो अनवसानी, ये भी आगे दो तरह के हैं। एक अनवसानी आवर्ती जिसमें कुछ डिजिट्स बार बार रिपीट होते हैं, एक है अनवसानी अनावर्ती जिसमें कोई भी डिजिट बार बार रिपीट नहीं होता लेकिन उसका अंत नहीं होता।